हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome to shindes chemistry techniques। तो आज डेट है 24 मई और 24 मई के स्ट्रेटेजी में आज हम ईथर्स कवर करेंगे। ईथर्स पूरा करना है, छोटा सा आर्टिकल है, ठीक है ना। अब देखिए ईथर्स का मैं पहले प्रिपरेशन ले रहा हूँ यहाँ पे देखिए। तो फर्स्ट मेथड है फ्रॉम अल्कोहल्स, तीन मेथड इसके अंदर सिर्फ। फर्स्ट देखो फ्रॉम अल्कोहल, इसको हम बोलते हैं बाय इंटरमोलिकुलर डिहाइड्रेशन, और बोलेंगे इसको बाय कंटिन्यूअस इथरिफिकेशन प्रोसेस भी बोलते हैं इस पर, क्योंकि ईथर इस पर कंटिन्यूस बनते रहता है, ठीक है। और इस मेथड सिर्फ सिंपल ईथर ही मिलेगा, वो भी डाई इथिल ईथर, दूसरा ईथर नहीं बनता है, क्योंकि ये इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन मेथड है, इससे पता नहीं हजारों गैलन है ना डाई इथिल ईथर बनता है। और डाई इथिल ईथर का यूज़ हम एज अ सॉल्वेंट करते हैं वुड्स रिएक्शन में, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में, और बहुत सारी चीज़ें और भी है, ठीक है ना। तो अपने सिलेबस में दो ही जगह पर है ऐसा। देखिए आप, तो अब यहाँ पे हमने कैसे किया, देख ध्यान देख लीजिए जरा। इथिल अल्कोहल के दो मॉलिक्यूल लिए, तो एक मॉलिक्यूल से OH और दूसरे मॉलिक्यूल से H निकालो, ऐसे ये वाटर निकल गया, ये हो गया इंटर मॉलिक्यूलर डिहाइड्रेशन। अगर इंट्रा कर दिया तो अल्कीन बना था, हमने देखा था अल्कोहल में डिहाइड्रेशन, तो इंट्रा मॉलिक्यूलर डिहाइड्रेशन कर दिया तो क्या बनेगा आपका अल्कीन, और अगर इंटर मॉलिक्यूलर डिहाइड्रेशन कर दिया तो बनेगा ईथर। ये जरा ध्यान रखना, ये कंफ्यूज करने वाला है। और कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड डिहाइड्रेशन एजेंट और टेम्परेचर 413 केल्विन, ये बन गया डाइथिल ईथर, यही बनाते इससे। अब ये दो स्टेप में होता है एक्चुअली, तो अब मैं यहाँ लिख के बता रहा हूँ। पहले स्टेप में क्या होगा, इथिल अल्कोहल को कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड रिएक्शन करते हैं इसको हम लोग, ठीक है, एट रूम टेम्परेचर, तो बनता है, इससे बनता है इथिल हाइड्रोजन सल्फेट, याद रखना है इथिल हाइड्रोजन रूम टेम्परेचर पे। फिर 407, 413 केल्विन में क्या करेंगे, दूसरा मॉलिक्यूल के रिएक्ट करेंगे, तो ये H आके इसमें अटैच हो जाएगा, तो आपका यहाँ से H2SO4 बाहर निकल जाएगा, वो कैटलिस्ट है वो यूज़ नहीं होता रिएक्शन, वो आपका बाहर निकल जाएगा। अभी बाकी C two H five O जाके यहाँ पे अटैच, तो बन गया डाइथिल ईथर। याद रहेगा आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस मेथड सिर्फ सिंपल ईथर ही बनेगा, मिक्स्ड ईथर नहीं बनेगा, वो भी di ethyl ether, di methyl ether नहीं बनाता है। बनाना तो अभी ऑन पेज कर सकते हैं, लेकिन जनरली इसी का यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। कर लीजिए इसको नोट। ओके, अब आता है second method from alkyl halides, इसको बोलते हैं विलियमसन सिंथेसिस, नेम रिएक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये <clears throat> रिएक्शन आपका हेलोजन डेरिवेटिव्स अल्केन एंड अरीन का न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में पढ़ते हैं हम लोग वहाँ पर, तो वहाँ से कनेक्ट हो जाता है, ठीक है ना। तो आप देखिए जरा यहाँ पर क्या करना है आपको, सोडियम एल्कोऑक्साइड या फिर यहाँ पोटेशियम भी ले सकते हैं। सोडियम और पोटेशियम एल्कोऑक्साइड को अल्किल हैलाइड से रिएक्शन करना है इन अल्कोहलिक मीडियम में, तो क्या बनेगा देखो यहाँ से अभी ये आपका न्यूक्लियोफाइल है, यहाँ पे हैलाइड, तो ये न्यूक्लियोफाइल इसको रिप्लेस करेगा, ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। कौन सी रिएक्शन है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, तो बन जाएगा ईथर और सोडियम हैलाइड। यहाँ पर अगर पोटेशियम लिया तो पोटेशियम हैलाइड। और इस मेथड से आप सिंपल ईथर और मिक्स्ड ईथर दोनों बना सकते हैं। दोनों बनाए मैंने, एक पहले सिंपल लिया, बाद में मिक्स लिया।
सिंपल में देखो सोडियम मिथॉक्साइड और मिथिल, ये दोनों आर है ना सेम होने चाहिए, तो दोनों आर सेम रहेगा तो सिंपल बन जाएगा, तो डाईमिथिल ईथर, कोई प्रॉब्लम नहीं। मिक्स्ड में ध्यान देना है, दोनों डिफरेंट, लेकिन यहाँ कंडीशन है सोडियम एल्कोऑक्साइड ये आपको अल्किल हैलाइड हमेशा प्राइमरी ही होना चाहिए, ध्यान रखना, ये एमसीक्यूज में आ सकता है, प्राइमरी होना चाहिए, ये ब्रांच नहीं होगा, मतलब सेकेंडरी टर्शियरी बिल्कुल लेना नहीं है। और मान लो ये भी नॉन ब्रांच है, ये भी नॉन ब्रांच है, अब इसको सेकेंडरी ले नहीं सकते, तो अब ये नॉन ब्रांच है, तो अब लार्जर ग्रुप यहाँ लेने को मैंने यहाँ पे इथिल लिया है, यहाँ पे मिथिल लिया है, यहाँ पे इथिल लिया है, यहाँ मिथिल, यहाँ इथिल कर दिया तो प्रोडक्ट गलत हो जाएगा। और कभी पूछ लिया कि करेक्ट रिएक्शन बोलेगा आपको, आइडेंटिफाई द करेक्ट रिएक्शन, तब फिर उन्होंने डाल दिया चार रिएक्शन, तो फिर आप फंस जाओगे, तब वो रॉन्ग हो जाएगा ये। तो यहाँ पर सोडियम एल्कोऑक्साइड अब ब्रांच इसी को करेंगे और इसी को लार्ज लेना है, यहाँ पे स्मॉल होगा, अगर दोनों नॉन ब्रांच है तो स्मॉल, दोनों नॉन ब्रांच है तो इसको स्मॉल और सोडियम एल्कोऑक्साइड लार्ज, ध्यान रखना मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो ठीक है, अब ये एन ए आई निकल जाएगा, बाकी क्या हो जाएगा, इथिल मिथिल ईथर बन जाएगा। और एक कब क्लियर होना, ये थोड़ा थोड़ा इंपॉर्टेंट है, मैंने ये बताया, इस पर ध्यान देना, मैं बार बार देखना इसको। यहाँ पे स्मॉलर अगर नॉन ब्रांच में है, दोनों नॉन ब्रांच, तो यहाँ पे स्मॉलर और इधर लार्ज, स्मॉलर अल्किल ग्रुप और यहाँ पे लार्ज। देखो यहाँ मैंने इथिल लिया, मिथिल लिया है, समझ आ रहा है। अब देखिए, अब मैंने फिनॉल लिया, अब फिनॉल को भी हम मैं क्या कर सकता हूँ, ईथर में कन्वर्ट कर सकता हूँ। फिनॉल को पहले रिएक्ट किया सोडियम हाइड्रोक्साइड, हम पढ़ चुके हैं, तो सोडियम क्या बनेगा, फिनॉक्साइड बन गया है। उसको फिर मिथिल आयोडाइड से रिएक्शन किया तो फिर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये, ये आपका है ना मिथिल यहाँ पे आ जाएगा और सोडियम इधर आ जाएगा, तो सोडियम आयोडाइड बाहर निकल जाएगा, बन गया एनिसॉल, बराबर है कि नहीं। चलिए कर लीजिए नोट डाउन इसको। ओके, अब हम देखते हैं third preparation method from alcohols and diazomethane. अब देखिए जरा, अल्कोहल को डाइजोमीथेन से रिएक्ट किया in the presence of fluoroboric acid, ये कैटलिस्ट लेना है, तो यह बनेगा आपका मिथाइल या मिथिल एल ईथर। यह एक अल्काइल ग्रुप आपका मिथिल ही रहने वाला है, मिथिल अल्कोहल, और नाइट्रोजन गैस 100% नाइट्रोजन गैस इसमें से इवॉल्व होगी। अब जैसे मैंने यहाँ पे लिया, मतलब यहाँ पे आर पे डिपेंड है, ये आर भी चेंज होगा, बाकी ये मिथिल ग्रुप फिक्स है, मतलब इससे सिर्फ एक ही सिंपल ईथर बनता है, वो है डाईमिथिल ईथर, बाकी दूसरा सिंपल ईथर नहीं बनेगा। बाकी मिक्स बनेंगे लेकिन उसमें एक साइड मिथिल ग्रुप फिक्स रहेगा, मिथिल ईथर ही बनता है, लिमिटेशन वही है इसका, मिथिल ईथर ही बनता है, और इसमें एक ही सिंपल ईथर बनेगा डाईमिथिल ईथर, और बाकी मिक्स बनेंगे तो एक अल्किल ग्रुप मिथिल रहेगा, फिर इथिल मिथिल एन प्रोपिल जो भी हो आप लेना ले सकते हो, ठीक है ना। तो ये ऐसा रहेगा। तो अब यहाँ पर देखो कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं है। अब देखो यहाँ से मैंने इसको ऐसा कर, ऐसा कर दिया, प्रोडक्ट तैयार हो गया, मतलब एच जाके इसमें अटैच तो C S three, C S three O C S three N two gas तो हंड्रेड परसेंट निकलने वाला है, ठीक है, इससे मिथिल ईथर ही बनने वाला है। क्लियर है। चलिए अब आते हैं इसके केमिकल प्रॉपर्टीज पे। तो केमिकल प्रॉपर्टी तीन है इसके, तीन केमिकल प्रॉपर्टी। पहला लिखा मैंने एक्शन ऑफ हाइड्रोजन हेलाइड्स। अब थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर करना है। ईथर जो रहता है, ईथर ईथर ग्रुप जो होता है ये केमिकली इनर्ट होता है, ये ईथरियल लिंकेज जो होता है ना ये केमिकली इनर्ट। तो इसको हम किसी भी, ध्यान देना मेरा बहुत बढ़िया क्वेश्चन यहाँ पे आने वाला है, ईथर लिंकेज किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से ब्रेक नहीं होगा, किसी भी ऑक्सीडाइजिंग, ध्यान देना है, किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से ब्रेक नहीं होगा। फिर वो इसमें जनरल दे या फिर कोई एग्जांपल ऑक्सीडाइजिंग, जैसे potassium permanganate, potassium dichromate, nitric acid, chromic oxide, कोई भी दे सकते हैं, ये किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से ब्रेक नहीं होगा। दूसरा याद रखना, किसी भी रिड्यूसिंग एजेंट से ब्रेक नहीं होगा, किसी भी रिड्यूसिंग एजेंट, कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट दे दिया आपको, ठीक है ना, तो सोडियम अमलगम वाटर दे दिया या कोई और से दे दिया, तो किसी भी रिड्यूसिंग एजेंट से ये ब्रेक नहीं होगा। एग्जांपल दे के करेंगे, जिंक और एचसीएल दे दिया तो ऐसा हो सकता है। तीसरा याद रखना है, एक्टिव मेटल से ब्रेक नहीं होगा, कोई भी एक्टिव मेटल से ब्रेक नहीं होगा। एक्टिव मेटल्स मतलब सोडियम, पोटेशियम, इससे, ठीक है, इस टाइप से। और नेक्स्ट याद रखना है यहाँ पर अभी आपको कि ये, अ, अल्कली से भी ब्रेक नहीं होता, कोई भी अल्कली से, अल्कली से मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, किसी से ब्रेक नहीं होता है, ठीक है। और देखो पांचवा पॉइंट आपको ये याद रखना है यहाँ पर, ये एसिड से ब्रेक नहीं होता है, एसिड से ब्रेक नहीं होता, लेकिन किसको छोड़ के, एक्सेप्ट याद रखना है, except H I, H B R और सल्फ्यूरिक एसिड, इन, इन तीन एसिड को छोड़कर बाकी किसी भी एसिड से ये ब्रेक नहीं होता है। ध्यान रहेगा मेरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे याद रखना है कि ईथर, ईथर जो होता है generally used as a solvent. अभी आपको चार ऑप्शन दे दिए, उसने बोला कि, अम, अभी बोला है कि इसका यूज़ हम एज अ सॉल्वेंट यूज़ कर रहे हैं, सॉल्वेंट मेन रहेगा, बाकी कोई भी दे दिया मेडिसिन ऐसे, सारे चारों के चारों मतलब ऑप्शन करेक्ट है, तो फिर आपको सॉल्वेंट पे टिक करना पड़ेगा, सॉल्वेंट पे ध्यान देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो ये ईथर लिंकेज किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से ब्रेक नहीं होगा, किसी भी रिड्यूसिंग एजेंट से ब्रेक नहीं होगा, किसी भी एक्टिव मेटल से ब्रेक नहीं होगा, किसी भी अल्कली से ब्रेक नहीं होगा। एसिड्स में सिर्फ किसको छोड़कर, H I, H B R और एच टू एस ओ फोर, इसको छोड़कर बाकी किसी भी एसिड से ब्रेक होगा। अब बोलेंगे एच एफ से ब्रेक हो, नहीं होगा, एच सी एल से नहीं होगा, ठीक है ना। तो इसको कर लीजिए नोट डाउन। ओके, अब देखते हैं एक्शन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड में उसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, action of cold H I और एक्शन ऑफ हॉट एच आई। पहले कोल्ड एच आई देखते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशन है इसके अंदर, पाँच कंडीशंस आएँगे इसके अंदर, तो ध्यान से देखिए। अगर मैंने ईथर को H I, cold H I से रिएक्शन किया तो इसमें से कोई भी एक बॉन्ड ब्रेक होगा, कोई भी, या तो ये या ये। तो जहाँ पे ऑक्सीजन होगा वहाँ पर हाइड्रोजन जाएगा, जहाँ पे ऑक्सीजन है वहाँ पे क्या जाएगा, हाइड्रोजन, और अल्काइल के साथ आयोडीन। तो यहाँ बना आपका अल्कोहल और अल्काइल आयोडाइड, देखो अल्काइल आयोडाइड और अल्कोहल बन गया, फिक्स है। और कोल्ड में अल्काइल आयोडाइड और अल्कोहल ही बनने वाला है, ठीक है। अब कंडीशन देखिए, अगर सिंपल ईथर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो एक अल्काइल आयोडाइड और एक अल्कोहल, अल्कोहल बन जाएगा। जैसे कि अभी यहाँ से ब्रेक, यहाँ से करो, यहाँ से करो, सिंपल कुछ प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि दोनों अल्काइल ग्रुप सेम है, तो मिथिल आयोडाइड और मिथिल अल्कोहल बन गया, ठीक है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मिक्स्ड आया और नॉन ब्रांच है तो स्मॉलर अल्काइल ग्रुप किसमें कन्वर्ट होगा, आयोडाइड में, और लार्जर अल्कोहल में। मैं फिर से बोल रहा हूँ यहाँ पर, यहाँ से अभी आपको बहुत आराम से सोचना है। लार्जर अल्काइल ग्रुप किसमें कन्वर्ट होगा, अल्कोहल में होगा, और जो स्मॉलर होगा वो कहाँ से होगा, आयोडाइड। मतलब बॉन्ड कौन सा ब्रेक हो रहा होगा, क्योंकि ऑक्सीजन उधर चाहिए, मतलब ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा। पूछेगा कि कौन सा बॉन्ड रैप्चर हो रहा है, ऐसा पूछ सकता है वो, तो इसलिए आपको नंबरिंग डाले वन टू थ्री कौन सा बॉन्ड ब्रेक होगा, तो आपको बताना है कि कार्बन और ऑक्सीजन या जो भी होगा। तो स्मॉलर में आयोडाइड और लार्जर अल्कोहल में होगा। और अगर ब्रांच है तो ब्रांच कन्वर्ट होगा, मतलब यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होगा। आप देखो ब्रांच कन्वर्ट होगा आपका आयोडाइड, और यहाँ पे आयोडीन और यहाँ पे एच। इधर क्या हो रहा था, इधर एच और इधर आयोडीन है ना, इधर आयोडीन और इधर एच, ऐसा कर रहा था मैं, यहाँ से ब्रेक किया तो देख लीजिए। तो यहाँ बन गया आपका मिथिल अल्कोहल और ये बन गया आपका। तो ब्रांच अगर होगा कोई भी एक, दोनों ब्रांच सिलेबस में नहीं है, एक ही ब्रांच है कोई, अगर दोनों अल्काइल ग्रुप से एक अगर ब्रांच है तो ब्रांच अल्काइल ग्रुप आयोडीन कन्वर्ट होगा। लेकिन एक एक्सेप्शन ध्यान देना, एक्सेप्शन, एक एक्सेप्शन है, अगर आपका आइसोप्रोपिल ग्रुप होगा तो 100% फिर आपका बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा, यहाँ पर एच आएगा, यहाँ पर आई आएगा। फिर आप बोलेंगे कि ब्रांच, सर आपने अभी बोला ब्रांच आयोडाइड में होगा, लेकिन एक्सेप्शन यहाँ पे याद रखना, ये एक्सेप्शन है, ये क्या यहाँ पर एक्सेप्शन है, ठीक है ना, इसका मैकेनिज्म सपोर्ट नहीं करता है इसको, ठीक है, आप क्लियर हुआ। तो यहाँ पे बन गया देखो आइसोप्रोपिल अल्कोहल। ये खतरनाक क्वेश्चन यहाँ पे बहुत बच्चे गड़बड़ करते हैं, ठीक है। मैं फिर से बता रहा हूँ, अगर सिंपल ईथर होगा तो कुछ प्रॉब्लम नहीं, एक आयोडाइड और एक अल्कोहल। अगर मिक्स्ड होगा और नॉन ब्रांच है तो लार्जर ग्रुप अल्कोहल में और स्मॉलर ग्रुप आयोडाइड में है, ठीक है ना। और अगर ब्रांच है तो ब्रांच आयोडाइड में होगा और नॉन ब्रांच अल्कोहल में होगा, ठीक है। और ब्रांच में याद रखना, अगर आइसोप्रोपिल ग्रुप है तो ब्रांच अल्कोहल में और आपका जो दूसरा जो ग्रुप होगा वो आयोडाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। आया समझ में आपको? ये आपको ध्यान देना है इसको, क्लियर है बिल्कुल। अब इसमें एक और कंडीशन आपको बताता हूँ, एक एरोमेटिक का भी ले लेता हूँ इसके अंदर, फिर आपका ये कोल्ड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोल्ड का, क्योंकि इसमें बहुत गड़बड़ होती है और इसमें से क्वेश्चन आने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। अब मैंने इसे लिया, अब यहाँ सिक्स एग्जाम्पल देख लीजिए। अब मैंने यहाँ पे लिया एनिसॉल ले लिया, क्या ले लिया मैंने, एनिसॉल ले लिया। एनिसॉल को मैंने कोल्ड एच आई के साथ रिएक्शन किया, ध्यान देना कोल्ड एच आई के साथ मैंने इसको रिएक्शन किया, तो अब क्या होगा, कौन सा बॉन्ड ब्रेक होने वाला है, ये वाला होगा कि ये वाला होगा। अब देखो यहाँ पर है लोन पेयर, तो ये लोन पेयर रेजोनेंस का इधर आएगा तो partial double bond character form करेगा, मतलब अराइल ऑक्सीजन बॉन्ड होता है strong due to partial double bond character, लेकिन अल्काइल और ऑक्सीजन बॉन्ड होता है वीक और वो जल्दी ब्रेक हो जाएगा। मतलब यहाँ से ये ब्रेक हो गया, इसका मतलब एच यहाँ पे और आयोडीन यहाँ पर, मतलब क्या बनेगा इससे आपका फिनॉल बन गया और क्या बन गया है आपका दूसरा मिथिल आयोडाइड। कभी भी याद रखना आयोडोबेंजीन नहीं बनेगा क्योंकि ये बॉन्ड होता है स्ट्रांग, मतलब अराइल ऑक्सीजन बॉन्ड कैसा होता है, स्ट्रांग होता है। रीजन किसी ने पूछ लिया तो पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर याद रखना, रेजोनेंस का रहेगा। और अल्काइल ऑक्सीजन बॉन्ड कैसा होता है, वीक होता है। क्लियर हुआ ये कंसेप्ट?
आ जाएगा। चलिए अब हम देखते हैं यहाँ पर action of hot H I. अब देखते हैं हॉट ले लेते हैं अभी। हॉट में क्या होता है कि एक्सेस ऑफ मतलब टू मोल्स लेना पड़ता है यहाँ पे। अब हमने यहाँ पे लिया है क्या, हॉट एच आई। देखो अभी हमने यहाँ पे लिया है, अभी ईथर लिया मैंने यहाँ पर और इधर लिया मैंने एच आई। तो हॉट में क्या होता है टू मोल्स, कोल्ड में वन मोल। और कभी और हॉट कोल्ड कुछ लिखा ही नहीं है तो आप कंफ्यूज जाएंगे, तो फिर आपको नंबर ऑफ मोल्स से याद रखना है। एक्सेस हॉट में रहेगा और कम वैल्यू एक मोल रहेगा कोल्ड में, ठीक है ना, ध्यान रहेगा आपको। तो ये हॉट मतलब यहाँ थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन करीब करीब टेम्परेचर होगा ये हॉट में, ठीक है। तो अब देखो अभी हॉट में क्या होता है, दोनों ही बॉन्ड ब्रेक हो जाते हैं। तो ऑक्सीजन के साथ दो हाइड्रोजन अटैच कर दो और यहाँ पे आयोडीन, यहाँ पे आयोडीन, तो क्या बन गया two moles of alkyl iodide और वाटर बनेगा। कोल्ड में क्या बन रहा था, अल्काइल आयोडाइड और अल्कोहल। इसमें अल्काइल आयोडाइड बन रहा है लेकिन अल्कोहल की जगह पे क्या बन रहा है, वाटर बन रहा है। तो इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं। अगर आपने यहाँ पे सिंपल ईथर ले लिया समझ लो, सिंपल ईथर ले लिया समझ लो ऐसा C H three O C H three, तो सेम अल्किल आयोडाइड बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे, सेम अल्किल आयोडाइड बन जाएंगे इसमें, मतलब C H three I A two moles बन गया और वाटर खत्म। और अगर मिक्स ले लिया आपने, अगर क्या ले लिया यहाँ पे मिक्स्ड, मिक्स लिया तो डिफरेंट, देखो C H three O C two H five plus H I, twice H I. देखो यहाँ पे टेम्परेचर लिया हमने थ्री हंड्रेड सेवेंटी थ्री केल्विन। अब यहाँ पे क्या बनेगा, C H three I plus C two H five I plus H two. Simple में सेम अल्किल आयोडाइड और मिक्स्ड में डिफरेंट अल्किल आयोडाइड बनेगा। बनेगा क्या आपसे, आ जाएगा? कोई कंफ्यूजन अब इसके अंदर देख लीजिए, अब आप आ जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट केमिकल और लेते हैं हाइड्रोलिसिस। अब सेकंड लेते हैं हाइड्रोलिसिस। अब फटाफट करते हैं कवर। सेकंड लेते हैं हाइड्रोलिसिस। हाइड्रोलिसिस मतलब यहाँ पे आपको याद रखना है action of dilute sulphuric acid. Sulphuric acid break करता है बॉन्ड को, ठीक है, आपको ये आपको याद रख लेना है, ठीक है। अब देख लीजिए, अब मैंने यहाँ पे ले लिया है ईथर आर ओ आर प्लस यहाँ पे ले लिया मैंने एच टू ओ और यहाँ पे ले लिया मैंने dilute sulphuric acid H two S O four under pressure, under pressure. तो कोई, कोई एक बॉन्ड ब्रेक कर दो, आपको मालूम है कि वाटर का एच को यहाँ पे ले जाओ और ओ एच को इधर ले जाओ, इसको मैं स्प्लिट कर दूँ क्या नहीं तो एच और ओ एच, एच को यहाँ ले गए, ओ एच को यहाँ ले गए, तो क्या बनेंगे टू मोल्स ऑफ अल्कोहल बन गया।
सिंपल ईथर आ तो सेम अल्कोहल, मिक्स ईथर आ तो डिफरेंट अल्कोहल। आया बस समझ आई ना मेरी? देखो सिंपल ईथर लिया आपने, जैसे मान लो C H three O C H three plus H two O, और ये सारी कंडीशन ये ले लिया हमने सारी। तो अब क्या बनेगा यहाँ पर C H three O H two same alcohol, ठीक है। और मिक्स ले लिया तो डिफरेंट अल्कोहल बनेंगे, खत्म। कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं, बहुत ही ईजी ईजी रिएक्शन सही है, ठीक है। कंडीशन सेम वही रखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे क्या बनेगा, C H three O H plus C two H five हो गया। कितने आसान आसान रिएक्शन है बनेंगे। अब थर्ड देखते हैं electrophilic substitution reaction. Electrophilic substitution reactions देख लेते हैं। अब थर्ड है electrophilic, electrophilic substitution reaction, substitution reactions. हाँ, अब पहली बात तो ये यहाँ पे क्लियर रख लीजिए आपकी, एनिसॉल लेने वाले भी हम लोग यहाँ पर एनिसॉल कैसा होता है, ऐ-, ऐसे लूँगा ना मैं भी एनिसॉल अभी, ये देख लीजिए ना, एनिसॉल लेने वाला एग्जाम्पल। तो अभी एनिसॉल कैसा रहता है आप सोच लीजिए, अभी कैसा रहेगा। It is a ortho and para directing. ये जो ग्रुप होता है ईथर ग्रुप कैसा होता है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, एल्कोक्सी ग्रुप है ना, तो ये रहता है ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, याद रखना है, ठीक है ना। आएगा याद रहे या भूल गए? Activating and ortho para directing है, ये याद रखना है आपको। तो अब इसके रिएक्शंस देख लेते हैं अभी हम लोग फटाफट अभी ज़रा। तो सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर हेलोजिनेशन, हेलोजिनेशन, हेलोजिनेशन में यहाँ पर है ब्रोमिनेशन, ब्रोमिनेशन, ओके देख लीजिए। अब मैंने यहाँ पे लिया है एनिसॉल, ये ले लिया मैंने एनिसॉल। अब इसको मैंने रिएक्ट किया ब्रोमीन के साथ in the presence of acetic acid, लेना पड़ता है यहाँ पर एसिटिक एसिड। अब सोचिए, अभी बताया इसको ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, मैंने आपको अभी बताया ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, तो ये ब्रोमीन जो ऑर्थो और पैरा पे आएगा, देख लीजिए सी एच थ्री, एक मिनट पहले मैं इसको लिख लेता हूँ, और ये ओ सी एच थ्री, तो एक ब्रोमीन ऑर्थो पर आ गया और एक ब्रोमीन पैरा पर आ गया, प्लस यहाँ पर आपका आ जाएगा एच बी आर, ठीक है ना। देख लीजिए, तो मेजर प्रोडक्ट तो पैरा का ही होगा, मेजर प्रोडक्ट आपका, ठीक है ना, मेजर प्रोडक्ट आपका क्या होगा, पैरा पे होगा। ये मेजर प्रोडक्ट पैरा वाला हमेशा मेजर रहेगा, तो इसका नाम को कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा ना, ऑर्थो ब्रोमो एनिसॉल वो रहेगा पैरा ब्रोमो एनिसॉल, है ना, नेमिंग आ जाएगी ना सभी को, ठीक है, बन जाएगा ये। ये हो गया आपका हेलोजिनेशन। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन देखते हैं अभी। फ्रीडल क्राफ्ट, अब इसका सेकंड है Friedel Craft, Friedel Crafts reaction. अब फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन आपको याद होगी दो टाइप की होती है, Friedel Craft alkylation and Friedel Craft acylation. तो उसमें मैं सबसे पहले लेता हूँ Friedel Craft alkylation, Friedel Craft alkylation लेता हूँ, फ्रीडल अल्काइलेशन। अब मैंने यहाँ पे लिया एनिसॉल, ये ले लिया मैंने एनिसॉल, इसको मैंने रिएक्ट किया, मैंने मिथिल क्लोराइड लेना पड़ेगा, अल्काइलेशन में क्लोराइड लेना पड़ता है, in the presence of anhydrous fixed है उसके नाम पर, anhydrous A L C L three. अब यहाँ पे मिथाइलियम आयन, यहाँ पे ये, ये इस पे जाएगा तो इस पे नेगेटिव चार्ज आएगा, इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, यहाँ पॉजिटिव और यहाँ पे नेगेटिव, ये इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। तो ये इसको पहले इसमें ब्रोमोनियम आयन, ब्रोमोनेशन था ना, तो ब्रोमोनियम आयन, तो यहाँ पे मिथाइलियम आयन यहाँ के ऑर्थो और पैरा के एच को क्या करेगा, रिप्लेस करेगा। देख लीजिए, तो यहाँ पर O C H three, ortho का एच निकल के यहाँ पर आ गया आपका सी एच थ्री प्लस, अब पैरा का एच रिप्लेस करके यहाँ पे आ जाएगा आपका सी एच थ्री, यहाँ पे आ गया आपका C H three plus H C L ही आएगा। बैलेंस नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्ट लिख रहा हूँ, बात समझ आ रही है आपको? तो अभी देखो, अब यहाँ पर टोलुइन बड़ा है, मतलब इसे ज़्यादा रिएक्टिव, इसलिए टोलुइन पे मेन लेना पड़ेगा आपको, ये नहीं लेना पड़ेगा। ये तो साइड से एल्कोक्सी, हेलोजन, नाइट्रो, नाइट्रोसो, ये हमेशा प्रीफिक्स में यूज होता है अल्काइल ग्रुप्स, लेकिन ये टोलुइन स्पेशल आईपीसी नेम है ये, तो इसका नाम क्या जाएगा, वन टू टू मिथॉक्सी, या फिर ऑर्थो बोलो, ऑर्थोमिथॉक्सी, ऑर्थोमिथॉक्सी टोलुइन लिख देता हूँ नाम, और यहाँ पर ये पैरा, इसका नाम हो जाएगा पैरामिथॉक्सी, पैरामिथॉक्सी टोलुइन बोलेंगे इसको हम लोग, क्या बोलेंगे ऐसा, और प्लस एच सी एल। देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन आप इस टाइप से हमको कर लेना है, ठीक है ना। तो मेजर प्रोडक्ट आपका कौन सा होगा, पैरा का ही रहेगा। ऑर्थो तभी बनता है जब यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहाँ पे नहीं बन रहा है, क्लियर है। तो ये हो गया फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन। आप देखते हैं फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन, आप फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन, इसी को मैं चेंज कर देता हूँ। असाइलेशन में आप क्या करते हैं, इधर लेता हूँ मैं C H three C O C L, यहाँ पे एसिटाइलियम आयन आएगा, ये इसको रिप्लेस करेगा, ये इलेक्ट्रोफाइल है, तो ऑर्थो और पैरा पोजीशन के रिप्लेस करेगा, तो C O C H three C O C H three. अब इसका नाम आप लोग सोचिए क्या नाम होगा, प्लस एच सी एल, देख लीजिए।
तो अब इसकी नंबरिंग हाँ यहीं से होगी क्योंकि मेजर है वन टू, ये हो गया वन टू थ्री फोर। थोड़ा सा जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि ईजी है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ। ये यहाँ मेजर है। अब इसका नाम सोचिए क्या होगा, मैं लिखूंगा नहीं, हम सोचेंगे इसका नाम क्या होगा। इसका नाम होगा ऑर्थोमिथॉक्सी एसिटोफिनॉन, इसका होगा पैरामिथॉक्सी एसिटोफिनॉन, बराबर है कि नहीं? चलिए इजी है ये, कोई कंफ्यूजन किसी को इसमें? चलो अब एक लास्ट रिएक्शन रह गई अभी, कौन सी? नाइट्रेशन, खत्म फिर ईथर। अब हम थर्ड देखते हैं नाइट्रेशन, नाइट्रेशन ओके। चलिए अब मैंने यहाँ पे लिया एनिसॉल, ये ले लिया एनिसॉल, इसको मैंने रिएक्ट किया इधर कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड, क्या ले लिया? Concentrated nitric acid and concentrated sulphuric acid. यहाँ पे नाइट्रोनियम आयन इलेक्ट्रोफाइल यूज होगा, यहाँ पे क्या होगा? नाइट्रोनियम आयन इलेक्ट्रोफाइल यूज होगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पे अभी आपका प्रोडक्ट बना देता हूँ मैं, ये तो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग फिक्स है, इसलिए वो याद रखना पड़ता है कि कौन सा है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है कि नहीं, ठीक है ना। अब देख लीजिए, अब यहाँ पर ऑर्थो पर नाइट्रो ग्रुप आ जाएगा, नाइट्रो ग्रुप यहाँ पर, और पैरा पे क्या आ जाएगा? नाइट्रो ग्रुप, और क्या बनेगा? वाटर मॉलिक्यूल। तो ओरिल नाम बोलता है इसका, इसका क्या नेम होगा अभी हम लोग सोच के बोलेंगे। इसको लेंगे क्या हम लोग? ऑर्थो नाइट्रो एनिसॉल, इसको लेंगे पैरा नाइट्रो एनिसॉल, और ये होगा यहाँ पर मेजर प्रोडक्ट होगा, ये यहाँ पर क्या होगा? मेजर प्रोडक्ट। ये नाइट्रेटिक मिक्सचर याद है ना आपको? What is nitrate mixture? It is a mixture of concentrated nitric acid and concentrated sulfuric acid in the ratio one is to two, ये याद रखिए। और इसमें what is the role of concentrated sulfuric acid? तो concentrated sulfuric acid helps in the production of nitronium ion. ये सब 11 से सब क्लियर चाहिए पूरा, ठीक है ना। तो वहाँ पे आपको एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन का थोड़ा सा पढ़ के देख लेना चाहिए आप लोगों ने, ठीक है ना। यहाँ पर आपका कंप्लीट हो गया ईथर, ठीक है। अब कल हम डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर के एमसीक्यू सब, अब डिस्कस करेंगे कल प्रीवियस, तो ये हो जाएगा थोड़ा बड़ा चैप्टर है ये। उसके अभी नेक्स्ट जो चैप्टर लूंगा मैं अल्डिहाइड कीटोन्स एंड कार्बोक्सिलिक एसिड, वो भी बहुत बड़ा है, ठीक है, वो भी टाइम लेने वाला है, तो ठीक है ना, करेंगे जितना होगा, आप जितना हम लड़ेंगे जितना हो सकता करेंगे, ठीक है। बस आप लोग ऐसे प्यार बना के रखिए, बच्चों को, आपके फ्रेंड्स को बताइए सब्सक्राइब करने के लिए, और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, बस अपना काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे स्टॉप करते हैं। अभी आप लोग पढ़ना शुरू करो, घर पे रहिए, सेफ रहिए, बाहर मत जाइए, ठीक है। और पढ़ाई करते रहिए, टेंशन सब छोड़ दीजिए, एग्जाम की तरफ पूरा ध्यान रखिए। चलिए।